नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
हमारे ये वाले फ्री वाले टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और यूपी पीसीएस 2020 के मेंस के लिए हमारे दो प्रोग्राम चल रहे हैं। एक 80 days daily answer writing program चल रहा है जिसमें चार क्वेश्चन पर डे दिए जाएंगे और पूरा उसका कंप्लीट फीडबैक मिलेगा। और दूसरा जो है ऑफिशियल टेस्ट सीरीज होगी जिसमें 12 फुल लेंथ जीएस के पेपर दिए जाएंगे, उसके फुल लेंथ आंसर दिए जाएंगे और कंप्लीट जो है पूरी चेकिंग होगी। 20-20 क्वेश्चन होंगे हर पेपर में, ठीक है। जैसे ऑफिशियल पेपर आता है वैसे ही होगा और कंप्लीट चेकिंग होगी, कंप्लीट मॉडल आंसर मिलेगा। ज्यादा जानकारी के लिए इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, nine six nine six zero six six zero eight nine eight five six four double eight zero five three zero.
Hello everyone, my name is Saurabh Singh. Welcome to this new initiative. यहाँ हम uppcs gs mains का सिलेबस क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में कंप्लीट कर रहे हैं। इससे पहले हमारे 10 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। ग्यारहवां वीडियो आने में बहुत लेट हो गया क्योंकि मेरी तबीयत कुछ ख़राब चल रही है, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि स्टडी फॉर civil services के सारे कोर्सेज़ की जानकारी के लिए आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं और हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें ताकि जो अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे मिल सकती हैं वो यूट्यूब पे यूजुअली आपको नहीं मिल पाती है, तो उनकी सारी अपडेट्स को जानने के लिए यहाँ पे आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, चारों क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी ने मुझसे कहा था कि जीएस के क्वेश्चन की आप एक क्रोनोलॉजी बता दिया करो। आई मीन देखिए, मैं आपको बता दूं कि पहला क्वेश्चन जीएस वन का होता है, टू जो दूसरा क्वेश्चन होगा टू का होगा, third question GS three, fourth GS four, ऐसे ही करके मैं सीरीज़ में ऐसे ही चलता हूँ, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। Question number wise GS paper wise होता है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है वर्ल्ड हिस्ट्री। इससे पहले हमने वर्ल्ड हिस्ट्री का टॉपिक पढ़ा था कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन क्या होता है और ये इंग्लैंड में क्यों शुरू हुआ। इसी के तरीके से एक सिमिलर क्वेश्चन बनता है कि रेनेसा क्या है, मतलब पुनर्जागरण क्या है और ये इटली में इसकी शुरुआत सबसे पहले क्यों हुई थी। इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं कि रेनेसा क्या है, इसकी खासियत बताओ, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ आप। ठीक है, दूसरा ये पूछ सकता है, ज़रूर आपसे पूछ सकता है कि इटली में ही इसकी शुरुआत क्यों हुई, ऐसे क्या स्पेसिफिक रीजंस थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, <coughs> इससे पहले हमने सेवोत्तम, सॉरी, इससे पहले हमने सिटीजन चार्टर के बारे में पढ़ा है कुछ वीडियोस पहले। ठीक है, तो ये सब जो पेपर टू का आपका गवर्नेंस वाला हिस्सा है, gs paper टू में गवर्नेंस के जो हिस्से हैं उसके अंदर ये पॉइंट आता है। एक तो सिटीजन चार्टर आता है और सिटीजन चार्टर के आसपास का ही टॉपिक है sevottam model of public service delivery, सार्वजनिक सेवा वितरण का सेवोत्तम मॉडल क्या है, सेवोत्तम सुनिश्चित करने की दिशा में सरकार ने क्या कुछ पहल उठाई है। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है, सिटीजन चार्टर वाले चैप्टर से रिलेटेड है। तीसरा क्वेश्चन है इन्वायरमेंट, जीएस थ्री में इन्वायरमेंट का पार्ट आता है कि apart from its environmental concerns oil spills also have social और इकोनॉमिक इम्पैक्ट। देखिए, ये क्वेश्चन मैं इसलिए करा रहा हूँ कि अगर ऑयल स्पिल होता है, जैसे तेल का रिसाव, आपने सुना होगा अभी हाल ही में बहुत न्यूज़ में था ऑयल स्पिल, तो ऑयल स्पिल होता है तो आपको इन्वायरमेंट के बारे में तो पता है कि ऑयल स्पिल से इन्वायरमेंट को क्या क्या असर होता है। अगर मान लीजिए आप एस से लिख रहे हो, तो आपको कुछ ऐसे पॉइंट होने चाहिए कि आप इसके सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट को बता सको। सोशल इम्पैक्ट तो इस क्वेश्चन के थ्रू मैं कुछ आपको एग्जांपल्स दूँगा। आप अपने आंसर में कुछ करंट अफेयर के एग्जांपल अगर लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि भारत में जो हमारा जो इंडियन सोसाइटी रही है, इंडियन फिलोसफी रही है, हमारा जो भारतीय दर्शन रहा है, उसमें हम पुरुषार्थ और आश्रम के बारे में सुनते हैं। तो ये पुरुषार्थ और आश्रम क्या है, इसका देखिए एक क्वेश्चन और अलग तरीके से भी बन सकता है, जो आपसे इस तरीके से पूछेगा कि भारतीय फिलॉसफी में पुरुषार्थ और आश्रम किस तरीके से एथिक्स एंड हमारी जो नैतिकता है उसको एक तरीके का गाइड करते हैं, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन बन सकता है कि भारतीय सोसाइटी में या भारतीय फिलॉसफी में जो पुरुषार्थ और आश्रम की व्यवस्था है उससे किस प्रकार से हमारा एथिक्स गाइड होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसा बन सकता है। तो आपको पहले तो ये क्वेश्चन में मैं ये बताऊंगा बस कि पुरुषार्थ और आश्रम है क्या, इनकी खासियत क्या है। तो आप दूसरा क्वेश्चन खुद बना सकते हो कि कैसे ये एथिक्स से रिलेटेड है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, पहला क्वेश्चन है व्हाट इज renaissance, पुनर्जागरण क्या है, विशेषताएं क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, और सबसे पहले इसकी शुरुआत इटली में ही क्यों हुई। तीन पार्ट है सवाल के, ठीक है, तीनों पार्ट को एड्रेस करना है आपको। तो पहला पूछ रहा है क्या है, तो क्या है से शुरू करेंगे। पुनर्जागरण का, जागरण का शाब्दिक अर्थ यानी कि रेनेसा का अर्थ होता है रीबर्थ। रीबर्थ तो किस चीज़ का रीबर्थ, किस चीज़ का पुनर्जन्म हुआ? पुनर्जन्म होता है ग्रीको रोमन, ग्रेको रोमन हिस्ट्री और कल्चर को के अंदर जो आपका इंटरेस्ट, जो उन लोगों का इंटरेस्ट था, जो उन लोगों का उसके प्रति प्रेम था, उस चीज़ का, उस इंटरेस्ट का फिर से रीबर्थ हुआ, ठीक है। यह ग्रेको रोमन इतिहास और संस्कृति में रुचि और जिज्ञासा की प्रकृति का पुनर्जन्म था, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया कि सबसे पहले इसका मीनिंग आप लिख दोगे रीबर्थ। तो रीबर्थ आप बताओगे किस चीज़ का रीबर्थ। हमने बताया ग्रेको रोमन, ग्रीस और रोम, ग्रीस रोम वाले जो हिस्ट्री था, कल्चर था, इसमें जो इंटरेस्ट था, इसमें जो लोगों की रुचि थी, तो इस रुचि में क्या हुआ, इस रुचि में इंटरेस्ट जो था वो उसका पुनर्जन्म हुआ। मतलब कहीं ना कहीं हम, सॉरी, जो भी लोग वहाँ रहते थे उनको अपनी हिस्ट्री के प्रति फिर से इंटरेस्ट जगा, उनको अपने हिस्ट्री के प्रति एक तरीके का ऑनर या गौरव आप कह सकते हो, वो जब होने लगा और इंटरेस्ट बढ़ा, लोग उसके बारे में पढ़ने लग गए, उसको जानने लग गए, तो इसको पुनर्जागरण कहते हैं। देखिए इंडिया में हम सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट पढ़ते हैं। ये राजा राम मोहन रॉय थे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद थे। इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने बताया कि जैसे ब्रिटिशर्स हमारे ऊपर रूल करते थे और ये कहते थे कि इंडियन सोसाइटी जो है वो वर्थ इट नहीं है, हमारे अंदर तरह तरह की बुराइयां गिनाते थे। तो इन लोगों ने वेदों के बारे में बताया, हमारे पुरानी अचीवमेंट्स के बारे में बताया। उसके थ्रू इन लोगों ने क्या किया, हमारे अंदर एक तरीके की नई रोशनी डाल दी।
और इसको इंडिया का renaissance कहते हैं कि इंडियन लोगों का फिर से पुनर्जन्म किस चीज़ में हुआ, इंडियन हिस्ट्री कल्चर में इंटरेस्ट बढ़ा और अपनी जो खुद की कल्चरल हेरिटेज रही है, कल्चरल प्रॉस्पेरिटी रही है, उसके प्रति हमारा जो एक गौरव होने लग गया हमको उसके प्रति, ठीक है। तो ये था renaissance. Renaissance हो रहा है कब से कब तक, आपको पहले बताना यह है क्या। दूसरा आप बोलोगे कि चौदहवीं शताब्दी में शुरू होता है और सत्रहवीं शताब्दी तक चलता है। टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो तीन शब्द आते हैं, renaissance आएगा, बाद में रिफॉर्मेशन आएगा और इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आएगा। तो कई लोग को इन तीनों के जो टाइम पीरियड चल रहे हैं अलग अलग उसके बारे में जानकारी नहीं होती। तो renaissance का याद रखिएगा कि चौदहवीं शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी तक चल रहा है। अब देखिए, आपको लगेगा कि क्या जैसे पुरानी हिस्ट्री कल्चर हमने पढ़ना शुरू कर दिया है, renaissance के अंदर पुनर्जन्म हुआ किस चीज़ का, हिस्ट्री कल्चर ग्रेको रोमन लोगों का। तो एक तरीके से क्या आप कहोगे कि हम तो समय में पीछे जा रहे हैं, तो ये ऐसा मूवमेंट नहीं था। इसकी शुरुआत तो ऐसी हुई कि हमने पुरानी हिस्ट्री कल्चर को पढ़ना शुरू किया उन लोगों ने, लेकिन इसने धीरे धीरे फिर ये और समाज के और हमारी लाइफ के अलग अलग और हिस्सों में भी इसने बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट डाला। जैसे लोगों ने जब पुरानी चीज़ों को पढ़ा, अपने कल्चर के बारे में जाना और उनको उसके बारे में जानकारी हुई, तो ये renaissance सिर्फ हिस्ट्री कल्चर तक सीमित नहीं रह गया। इसने freedom of thoughts and expression की बात की। इसने कहा कि रिलीजन का स्कोप कितना होना चाहिए लाइफ में, क्या रिलीजन और पॉलिटिक्स अलग अलग हैं, तो रिलीजन की लिमिट क्या होगी, पॉलिटिक्स की लिमिट क्या होगी, क्या रिलीजन और रैशनैलिटी मतलब धर्म और तर्कसंगतता एक साथ नहीं चल सकती, ठीक है, क्या हम रिलीजन को क्वेश्चन नहीं कर सकते। तो इस तरीके पॉइंट्स भी आ गए। तो इसलिए एक तरीके का पुनर्जन्म पुनर्जन्म इस तरीके से हुआ कि शुरुआत तो हुई ऐसी कि ग्रेको रोमन हिस्ट्री को पढ़ना शुरू किया, लेकिन बाद में इसके अंदर क्या क्या आ गया कि इसका दायरा कला, संस्कृति, मानव रुचि के विभिन्न क्षेत्रों तक विस्तृत हो गया, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं कि यह एक पुरातन पुरातन पंथी या पुरातन पुनरुत्थानवादी आंदोलन नहीं था, बल्कि एक सुधारवादी आंदोलन था, क्योंकि इसने लाइफ में आगे चल के जब तीन सौ साल करीब जब ये चल रहा है तो और बहुत सारे पॉजिटिव इम्पैक्ट डालेगा यूरोपियन सोसाइटी के ऊपर, ठीक है। ये हो गया इसका डेफिनेशन कि भाई renaissance है क्या। Part two of the question कि इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थी, इसकी विशेषताएँ क्या है। तो देखिए renaissance की जब भी बात होती है तो एक शब्द ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ह्यूमैनिज्म। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं तो पहले सुन लीजिए। ह्यूमैनिज्म है, उसको मानवतावाद आप कहोगे। इसके अंदर बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे, क्वेश्चंस को और सॉरी एग्जाम्पल्स भी हम पढ़ेंगे। ह्यूमैनिज्म आता है और renaissance के थ्रू। फिर आएगा सेकुलरिज्म, renaissance की देन है, कैसे अभी हम देखेंगे। फिर आएगा यूरोपियन लैंग्वेज, जो तरह तरह की आपको यूरोपियन लैंग्वेजेस दिखती हैं, उनकी ग्रोथ कहीं ना कहीं renaissance की देन है। उसके बाद आएगा साइंस, साइंटिफिक रिवॉल्यूशन, कैसे renaissance की वजह से होता है, और कई छोटे छोटे पॉइंट्स आएँगे। आप अगर जब ये टॉपिक पढ़ लोगे तो आप कई सारे क्वेश्चन इनको डील करने में आपको बहुत आसानी होगी, ठीक है।
तो पहला क्वेश्चन है ह्यूमैनिज्म। ह्यूमैनिज्म मतलब मानवतावाद। क्या है इसका मतलब? इसका मतलब है कि रेनेसा के बाद लोगों ने फोकस करना शुरू किया ह्यूमैनिटी के ऊपर रादर देन डिविनिटी। डिविनिटी मतलब भगवान के बारे में आप बातें किए जा रहे हो, आपका पूरा फोकस इस पे है कि ये जो जन्म है अभी जिसमें हम जी रहे हैं उसमें आप पेन लो, आप दुख दर्द सहो, क्यों? ताकि अगला जन्म जो आप पैदा होंगे उसमें आप बढ़िया सुख करोगे। तो ऐसे कई कई तरीके की थियरीज चलती थी यूरोप में जो रिलीजन उनको बताया करता था। तो बेसिकली जो कॉन्सेप्ट था ह्यूमैनिज्म का, वो कहता था कि ह्यूमैनिटी पे फोकस करो, डिविनिटी पे नहीं। भगवान क्या चाहते हैं, भगवान क्या कर रहे हैं, इस पे फोकस करने के बजाय ह्यूमैनिटी पे फोकस करो। ह्यूमन किस किस चीज़ में खुश रहेगा, ऐसे काम करो जिससे ह्यूमन खुश होने वाला है, भगवान नहीं। ठीक है, ऐसा नहीं मतलब है कि भगवान की जो भी बिलीफ्स एंड थॉट्स है उसको आपको निगेट करना है, लेकिन ऐसा भी नहीं करना कि ह्यूमन को आप पेन दिए जा रहे हो सिर्फ इसलिए कि कहीं कहीं भगवान खुश हो रहे हैं। तो एक तरीके से ये वही हो गया जैसे हमारे कंट्री में सुपरस्टिशन चलते हैं कि बलि वगैरह चढ़ा देते हैं लोग, तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये एक तरीके से हुआ यहाँ पे ह्यूमैनिज्म को इन्होंने प्रमोट किया। ह्यूमैनिज्म, अब ह्यूमैनिज्म के अलग अलग फॉर्म्स अब देखते हैं कि किस तरीके से ह्यूमैनिज्म, किस तरीके से मानवतावाद को बढ़ावा मिला है और देववाद, देवत्व का <coughs> एक तरीके से आ, कम होता है वो। देखिए ह्यूमैनिज्म का एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ कि ह्यूमन की जो कैपेसिटी है, ह्यूमन की कैपेसिटी उस पर फोकस शुरू हुआ। यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रॉम थियोक्रेसी या बाइबल, बाइबल के द्वारा जो जस्टिफिकेशन दिए जाते थे उससे अब फेथ है किस पे, ह्यूमन पोटेंशियल पे, that he can change his present condition. देखिए कि वर्तमान को बदलने की उसकी क्षमता है, ह्यूमंस के पास अपने वर्तमान को बदलने की क्षमता है और उस पर अब फोकस हम करेंगे। तो ह्यूमैनिज्म का एक पॉइंट ये निकल के आया कि ह्यूमंस की जो कॉन्फिडेंस, ह्यूमन के अंदर जो कॉन्फिडेंस भरा गया, कैसे भरा गया कि आपके अंदर बहुत विशाल क्षमता है, आप अपने प्रेजेंट को चेंज कर सकते हो अपने एफर्ट्स के थ्रू। तो ह्यूमन के ऊपर फोकस शुरू करना रादर देन कि उसके भाग्य को आप कोसो, आप बताओगे कि आप कर्म करो, आप एक्शन करो, आप इस इस तरीके से बढ़ो और आप आगे बढ़ सकते हो। तो ये ह्यूमन की कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाता है। दूसरा, इससे होगा क्या कि ग्रोथ ऑफ इंडिविजुअलिज्म होगा। ठीक है, तीसरा क्या कि मैंने बोला कि ह्यूमैनिटी पे फोकस करेगा, ऐसी चीज़ें करो जिससे ह्यूमन को खुशी मिले। तो जो चर्चेस थी, तो आपको ये देखने को मिलेगा कि वहाँ पे मैरी और जीसस, जो क्रिश्चियनिटी के पूज्य लोग होते हैं, भगवान है, तो मैरी और जीसस को ह्यूमन फॉर्म्स में अब दिखाया जाएगा, मतलब मानव की आकृतियों में दिखाना शुरू करते हैं वो लोग। इससे पहले सिर्फ उनको रिलीजियस सिंबल में दिखाया जाता था, किसी तरीके के धार्मिक आप कह सकते हो कि सिंबल्स होते थे, लेकिन अब उनको ह्यूमन फॉर्म में दिखाना शुरू किया, मानवीय रूपों में भी दिखाना शुरू किया। उनकी पेंटिंग जो बनाएंगे उनमें ह्यूमन फॉर्म दिखाएगा। तो अभी हमने पढ़ा अभी तक की रेनेसा है क्या, तो रीबर्थ है। किस चीज़ का रीबर्थ है? ग्रेको रोमन कल्चर और हिस्ट्री के लिए लोगों का इंटरेस्ट बढ़ा, उसी को कहते हैं। लेकिन ये यहीं तक सीमित नहीं रहा, इसने और कई कई मतलब कह सकते हो एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ में अपना पॉजिटिव इम्पैक्ट करा। उसमें से एक हम पढ़ रहे हैं क्या, ह्यूमैनिज्म। ह्यूमैनिज्म हमने पढ़ा क्या क्या कि ह्यूमैनिटी पे फोकस करोगे, डिविनिटी पे नहीं, देवत्व नहीं, मानवता पर फोकस करेंगे, ठीक है। मानव की विशाल क्षमताओं पर फोकस होता है। दूसरा क्या कि इन पे ध्यान केंद्रित किया जाता है कि कैसे उसके व्यक्तित्व का विकास होगा। और ह्यूमैनिज्म का ही एक एग्जाम्पल आपको दिखता है कि भगवान को नहीं, ऐसी चीज़ें भी करो जिससे ह्यूमंस को खुशी मिले, तो ह्यूमंस के फॉर्म में गॉड को दिखाना शुरू करते हैं ये लोग, ठीक है। और क्या, humanism of the Renaissance became harbinger of present individualism in Europe. कह रहा है कि आज जो हम यूरोप में व्यक्तित्ववाद देखते हैं कि वहाँ पर जो भी इंसान होते हैं, इंडिविजुअल्स होते हैं, उनके अंदर एक तरीके का कॉन्फिडेंस है कि वो अपनी प्रेजेंट सिचुएशन को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, वो अपने लिए लड़ना जानते हैं, वो बहुत एम्पावर्ड होते हैं। तो उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि उनको 400 साल से, 600 साल से, आज 1400 से ये बताया जा रहा है कि आपके अंदर विशाल कैपेबिलिटीज़ हैं। रेनेसा ने बताया कि आपके अंदर विशाल कैपेबिलिटीज़ हैं, आप अपने प्रेजेंट सिचुएशंस को चेंज कर सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं रेनेसा की देन है कि आज की डेट में जो हमको यूरोप में वेस्टर्न सोसाइटीज़ में जो एक एम्पावरमेंट मिलता है, इंडिविजुअलिज्म मिलता है, उसका देन कहीं ना कहीं रेनेसा है। अब रेनेसा मैन का कॉन्सेप्ट आता है। पूरे ह्यूमैनिज्म को अगर समराइज करना हो तो रेनेसा मैन की आप बात कर सकते हो। रेनेसा मैन का कॉन्सेप्ट क्या था कि एक ऐसा मैन, मतलब आइडियल मैन क्या होगा जिस, जिसके ऊपर रेनेसा का पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ा हो, उस तरीके का आइडियल मैन क्या होगा। तो कहता है कि a man can do all things if he will, कि मतलब अगर मनुष्य जो चाह ले वो हर वो चीज़ कर सकता है। तो इतना कॉन्फिडेंस वो दिखा रहे हैं कि ह्यूमन के अंदर, कि ह्यूमन की कैपेबिलिटीज़ इतना ज़्यादा है, ठीक है। और इसका पूरा मतलब क्या था, कहता है कि it led to the notion that men should try to embrace all knowledge and develop their own capabilities as fully as possible. तो रेनेसा मैन क्या कहता है कि एक मनुष्य जो है ना, उसको सभी तरह के ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करनी चाहिए, उसके लिए कार्यशील होना चाहिए और यथासंभव अपनी क्षमताओं को बढ़ाने के लिए कार्यरत होना चाहिए। ये वो कहता है कि रेनेसा मैन। तो आप ये देख रहे हो कि कितना कॉन्फिडेंस एक ह्यूमन के अंदर ये चीज़ें ला सकती हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल देखिए, लियोनार्डो डा विंची। अब ये <coughs> आर्टिस्ट भी थे, साइंस भी आता था इनको, म्यूज़िक में भी, म्यूज़िक और इन्वेंशन था, राइटिंग थी। तो ये एक तरीके से आप क्या देख रहे हो कि एक ही बंदा है लेकिन कितनी सारी क्वालिटीज़ है, डिफरेंट क्वालिटीज़। तो ये रेनेसा मैन, ये परफेक्ट रेनेसा मैन का एग्जाम्पल आप दे सकते हो कि जितनी कैपेबिलिटीज़ एक्सप्लोर कर सकते हो आप करो, ठीक है। तो हमने पढ़ा अभी तक ह्यूमैनिज्म, ह्यूमैनिज्म के कई पार्ट्स पढ़े हमने, ठीक है। अब पढ़ेंगे सेकुलरिज्म। सेकुलरिज्म का मतलब सिर्फ इतना है कि रिलीजन और पॉलिटिक्स को थोड़ा अलग करिए, अलग करना है। रिलीजन के लिए एक लिमिट सेट करनी है कि कहाँ के बाद आप पॉलिटिक्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे। ये था एक तरीके से। तो रेनेसा ने कहीं ना कहीं इस चीज़ को फिक्स किया, एक लिमिट सेट की कि रिलीजन एक तरीके का बिलीफ सिस्टम रह के रहेगा बस, ठीक है। आप ये नहीं बताओगे कि हमें क्या खाना है क्या पीना है, आप ये नहीं बताओगे कि सूरज क्या नाम है, पृथ्वी जो है वो सूरज के अगल बगल घूम रही है, सूरज पृथ्वी के अगल बगल घूम रहा है, तो ये सब चीज़ें आप साइंस पे छोड़ दो, इस पर रिलीजन नहीं आएगा, ठीक है। तो एक सेकुलरिज्म, सेकुलर सोसाइटी की तरफ जहाँ सेकुलर का मतलब यहाँ पर ये है कि रिलीजन के रोल को, रिलीजन का रोल जो है ना उसको लिमिट लगा दी गई, एक लिमिट, ठीक है। ये है सेकुलरिज्म का मतलब रेनेसा के टाइम पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि growth of local European languages. Renaissance के टाइम पे ग्रो यूरोपियन लैंग्वेजेस का ग्रोथ हुआ। कैसे क्या हुआ कि सबसे पहले इस समय सिर्फ लैटिन चलती थी, Latin, L A T I N, Latin language यहाँ पर चलती थी। जो भी लिटरेचर वगैरह लिखे जाते थे वो यूरोपियन कंट्रीज़ में वो लैटिन में लिखे जाते थे, क्योंकि चर्च जो थी वो लैटिन को यूज़ करती थी। रेनेसा के टाइम पे क्या हुआ कि लोकल लैंग्वेजेस को प्रमोट हुआ, ठीक है। जैसे फ्रेंच में फ्रेंच लिखा जाएगा, <clears throat> स्पेनिश लिखी जा रही है, तो ये सब जो लैंग्वेजेस हैं ये डेवलप हो रही हैं आपकी। उसके बाद क्या है, साइंटिफिक रिवॉल्यूशन, साइंस को किस तरीके से रेनेसा ने डेवलप किया। आप खुद एक पॉइंट आप जोड़ सकते हो कि जब कोई ऐसी सोसाइटी इस तरह बढ़ रही है कि वो ह्यूमन के अंदर इतना कॉन्फिडेंस भर रही है कि आप ये चेंज कर सकते हो, आप हर चीज़ चेंज कर सकते हो। दूसरा, वो सेकुलरिज्म की तरफ जा रही है, तो क्या है यहाँ पे ह्यूमन को सोचने का अधिकार है, यहाँ पर रिलीजन के रोल को आप डिफाइन कर रहे हो, तो आप एक तरीके से थॉट्स, फ्री थॉट को प्रमोट कर रहे हो, ठीक है। जब फ्री थॉट प्रमोट होगी तो इन्वेंशन तो होना ही है, साइंस तो बढ़नी है, तो ये चीज़ हो रहा है। जैसे कोपरनिकस है, गैलीलियो है, यहाँ पे बेटर शिप्स बनना शुरू हो जाते हैं, कंपास बनना शुरू हो जाता है। गुटनबर्ग जी हैं, नाम इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। गुटनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस का एक तरीके से इन्वेंशन कर दिया। जब इन्वेंशन करते हैं तो उसकी वजह से जो भी आइडियाज़ हैं अब वो तेज़ी से छप के सर्कुलेट हो सकते हैं, तो ये एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है कि इटली में क्यों शुरू हुआ। देखिए इटली की लोकेशन अगर आपको पता हो मेडिटेरेनियन सी में, तो यहाँ पर <clears throat> हाँ चौदह सौ तिरपन की बात मैं करता हूँ, चौदह सौ तिरपन, चौदह सौ तिरपन में बाइजेंटाइन एम्पायर जो होता है, बाइजेंटाइन एम्पायर, बाइजेंटाइन एम्पायर, इसकी राजधानी कॉन्स्टेंटिनोपल, कॉन्स्टेंटिनोपल यहाँ लिखा हुआ है, फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल इसकी राजधानी है, ठीक है। ऑटोमन तुर्क्स जो है, ऑटोमन के तुर्क लोग जो है, ये अटैक करते हैं कॉन्स्टेंटिनोपल पे चौदह सौ तिरपन में, इसको कहते हैं फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, ठीक है। जब कॉन्स्टेंटिनोपल में तुर्क जब बाइजेंटाइन एम्पायर पे अटैक करेंगे, बाइजेंटाइन एम्पायर जब कोलैप्स करेगा, तो उसके बाद यहाँ पे कई ऐसे लोग हैं, कई ऐसे लोग हैं जो यहाँ से भाग कर कहाँ जाएंगे, इटली में जाएंगे।
यहाँ पर से भागने वाले वो लोग भी होते हैं जिनको ग्रीक, ग्रेको रोमन, हमने पढ़ा बात, बात की थी कि रेनेसां में ग्रेको रोमन ही पढ़ना है, तो ग्रेको रोमन के बारे में अच्छी खासी जानकारी थी। या कॉन्स्टेंटिनोपल में, कॉन्स्टेंटिनोपल में ग्रेको रोमन कल्चर से रिलेटेड बहुत सारे वर्क्स थे, बहुत सारे बुक्स रही होंगी जिसको लेकर के यहाँ से यहाँ भागे, इटली में लेके भागे। तो यहाँ पे एक माहौल बना क्या कि एक ही जगह पे इटली में इतने सारे लोग आके जुट गए, क्योंकि यहाँ बाइजेंटाइन खत्म होता है तो ये सब लोग इटली की तरफ भागते हैं। तो बाइजेंटाइन के बाद जब इटली भागेंगे तो इटली में ऐसे लोगों का भी समावेश हो जाता है, बहुत सारे लोग एक साथ आके जुटते हैं, यहाँ पर जुटते हैं जो क्या ग्रीको रोमन के पुराने कल्चरल जो भी चीज़ें हैं वो लेकर के आए। तो यहाँ पर इंटरेस्ट बढ़ता है, यहाँ पे कई सारे स्कॉलर्स जुटेंगे, वो आपस में बातचीत करेंगे। तो एक तरीके से यहाँ पे एक माहौल क्रिएट होता है चौदह सौ तिरपन में ग्रीको रोमन किस तरीके से इंटरेस्ट बढ़ रहा है ग्रेको रोमन कल्चर के प्रति, पहला। दूसरा क्या है <clears throat> कि इटली जहाँ पे लोकेटेड है तो आप देख सकते हो कि एशिया और यूरोप, तो एशिया यूरोप का जो ट्रेड है वहाँ पर कहीं ना कहीं इटली बीच वाले एरिया में आएगा, तो इसलिए इटली में यहाँ पर ट्रेड बहुत शुरू से बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल था। जब ट्रेड प्रॉफिटेबल था तो यहाँ पे मर्चेंट लोग ज़्यादा अमीर थे, मर्चेंट, ठीक है, जो व्यापारी वर्ग था वो ज़्यादा अमीर था, वो ज़्यादा अमीर था। और यहाँ पर कोई सेंट्रलाइज्ड, सेंट्रलाइज्ड पावर नहीं थी। जब कोई सेंट्रलाइज्ड पावर नहीं है, मर्चेंट बहुत ज़्यादा अमीर है, तो यहाँ पर <clears throat> रिलीजन का उतना इम्पोर्टेंट रोल नहीं हुआ या उतनी बंदिशें नहीं लगा रखी थी, और मर्चेंट्स ने काफ़ी आर्ट एंड कल्चर को प्रमोट किया। तो एक तरीके से फ्री थॉट्स एंड एक्सप्रेशन का माहौल था, उसकी वजह से भी यहाँ पर रेनेसां प्रमोट हुआ। तो पहला पॉइंट हमने क्या देखा, फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल। दूसरा क्या देखा कि यहाँ पर मेडिटेरेनियन में है, ट्रेड है, ट्रेड की वजह से प्रॉफिट है, प्रॉफिट की वजह से यहाँ पर कई सारे सिटीज़ हैं जैसे फ्लोरेंस है, वेनिस है, आ, इन सब जगहों पे क्या हुआ, ट्रेड डेवलप हुआ, मर्चेंट यहाँ पे अमीर हुआ। मर्चेंट्स ने क्या किया कि आर्ट और कल्चर को संरक्षण दिया, पैटर्नेज दिया। यहाँ पे सेंट्रलाइज किंगडम नहीं था, कोई केंद्रीकृत राज्य न होने की वजह से नगर व्यापारियों का प्रभुत्व बढ़ा और उन्होंने स्वतंत्र और निर्बाध विचारों को संरक्षण दिया। ठीक है, जब फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल होगा तो ये जो लोग भाग के आएंगे, they brought with them many of the great works of the ancient Greco Roman empire. ठीक है, एक इंपॉर्टेंट ये पॉइंट ये रहा। <coughs> और इटली जो है, इटली, इटली शुरू से भी एक ग्रेको रोमन कल्चर का, ग्रेको रोमन कल्चर का सेंटर था। तो ये पहले से खुद भी एक इम्पॉर्टेंट कल्चर रहा था, तो यहाँ पर वैसे भी यहाँ के बारे में बुक्स और किताबें और आर्किटेक्चर था ही। उसके बाद कुछ लोग कॉन्स्टेंटिनोपल से आ गए, प्लस यहाँ freedom of speech and expression आपको देखने को मिल रहा है मर्चेंट्स की वजह से। तो कुल मिला के ये सारे इम्पैक्ट्स पूरा मिला करके क्या करते हैं, रेनेसां का जन्म करते हैं। ये रहा ये टॉपिक, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टू है, sevottam मॉडल क्या है, पब्लिक सर्विस डिलीवरी में sevottam मॉडल क्या होता है और रिसेंट इनिशिएटिव्स क्या है, मतलब जो सार्वजनिक सेवा वितरण है उसमें sevottam मॉडल क्या है और उसके आ, सरकार क्या क्या स्टेप्स ले रही है अभी इसके बारे में, ठीक है। तो आपको मैंने बताया कि सिटीजन चार्टर, सिटीजन चार्टर वाला जो चैप्टर है, जो टॉपिक है उसी से रिलेटेड है। सिटीजन चार्टर में हमने पढ़ा था कि क्या है, सिटीजन चार्टर एक तरीके की बात देता है, क्या है, जो गवर्नमेंट है, ठीक है, गवर्नमेंट वो लोगों को, लोग क्या होंगे, उसके कस्टमर हो गए, तो लोग जो उसके कस्टमर उनको बताती है कि जो भी हम आपको सर्विस दे रहे हैं उसका टाइम पीरियड क्या होगा, कितने देर में देंगे, उसके स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं, मतलब किस स्टैंडर्ड की सामान हम दे रहे हैं, किस स्टैंडर्ड की सर्विस दे रहे हैं, कितने टाइम में देंगे, अगर नहीं होता तो ग्रीवेंस रिड्रेसल, मतलब आप कहाँ पे जाके शिकायत कर सकते हो। तो ये सब जो चीज़ किसी एक पत्र में अगर लिख दी जाए उसी को हम कहते हैं सिटीजन का चार्टर, ठीक है। अब उसी में एक कदम आगे बढ़ते हुए sevottam मॉडल आ गया कि एक मॉडल हम बनाते हैं, sevottam मॉडल, सेवा का उत्तम मॉडल, ठीक है। अब देखिए इसके बारे में पढ़ते हैं। sevottam शब्द दो हिंदी शब्दों से बना हुआ है, सेवा और उत्तम, मतलब उत्कृष्ट सेवा देना है, सेवा की उत्कृष्टता मतलब सर्विस की एक्सेलेंस, यही है sevottam। तो कई सारी सर्विसेज हमको गवर्नमेंट दे रही होती है, ठीक है। हम गवर्नमेंट अस्पताल में जाते हैं तो उसकी अलग सर्विस है, हम किसी ऑफिस में जाते हैं तो वहाँ पे एक अलग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, हमको कोई सर्टिफिकेट वगैरह चाहिए तो अलग सर्विसेज है, ठीक है। ऐसे डिफरेंट सर्विसेज जो हमको प्रोवाइड कर रही सरकार, तो उस सर्विस प्रोवाइड करते समय सेवा जो भी हमको सेवा दे रही है उसमें उत्कृष्टता लाई जा सके। मतलब पहले तो फोकस ये था <clears throat> क्वांटिटी पे, अब क्वालिटी पे, कि जो भी हम सर्विस दे रहे हैं वो क्वालिटेटिव होनी चाहिए, ठीक है। तो एक माइंडसेट चेंज कर रहे हैं हम, आपकी जो सरकार की मानसिकता है उसमें परिवर्तन लाने की कोशिश की जा रही है। यही आप क्या, कह सकते हो आप टॉपिक अगर गुड गवर्नेंस का आता है, गुड गवर्नेंस के क्वेश्चन में आप एक पॉइंट लिख सकते हो sevottam मॉडल, इस तरीके से आप पॉइंट जनरेट करते हो, ठीक है। तो ये सरकार की जो मानसिकता है उसको चेंज कर रहा है। जैसे प्रशासन और नियंत्रण, पहला फोकस क्या था कि सिर्फ नियंत्रण करके चलना है, प्रशासन कर दो किसी तरीके से। अब ये नहीं कह रहा है, सेवा करो, मतलब सेवा भाव से करना है और सक्षमता से और उत्कृष्टता से। तो एक मानसिकता में चेंज कर रहा है कि एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल से सर्विस एंड इनेबलमेंट की तरफ हमको मूव करना है, ठीक है। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है sevottam का? sevottam का प्राथमिक उद्देश्य यह है to continuously improve the quality of public service delivery in the country. जो भी पब्लिक सर्विस डिलीवरी हो रही है उसकी जो क्वालिटी है उसमें कॉन्टिन्यूअस इंप्रूवमेंट करना, यही है sevottam का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव। ये आपको समझ में आ गया होगा sevottam क्या है, सिटीजन चार्टर से कैसे जुड़ा हुआ है और इसका उद्देश्य क्या है। <clears throat> इसके बारे में कुछ और चीज़ें पढ़ते हैं। देखिए जो ऑर्गेनाइजेशन सिटीजन चार्टर बनवाती है वही है यहाँ पर भी, department of administrative reforms and public governance यहाँ पे लिखा हुआ, यही आपका sevottam, इन्होंने ही, इन्हीं की देन है।
इन्होंने citizen charter mark of United Kingdom और Malcolm model of United States, इन लोगों से प्रेरणा लेकर के यहाँ पर इंडिया में sevottam मॉडल डेवलप किया गया, ठीक है। अब इस मॉडल के अंदर तीन चीज़ें आती हैं, तीन मॉड्यूल होते हैं। क्या होते हैं? अब ये सेवोत्तम आपके क्वेश्चन में नहीं भी पूछे तो ऐसे बना दो यार, सेवोत्तम लिख करके ऐसे ऐसे ऐसे, ये एक डायग्राम तैयार हो गया, किसी भी आंसर में बना दो जो गुड गवर्नेंस का हो, ठीक है। <coughs> ठीक है, तो हमने पढ़ा कि तीन मॉड्यूल्स होते हैं इसके। अब ये तीन मॉड्यूल क्या है? किसी भी सेवोत्तम मॉडल के अंदर तीन चीज़ें होनी चाहिए। पहला है सिटीजन चार्टर आप बनाएंगे, आपको सेवा की उत्कृष्टता करनी है सेवोत्तम मॉडल से, तो सर्विस की एक्सेलेंस कैसे करोगे? पहले आप अपने डिपार्टमेंट में एक सिटीजन चार्टर बनाओ। दूसरा आप क्या करो, ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म बनाओ, मतलब कि जिनको मतलब सर्विस नहीं मिल पाए उनके लोक शिकायत प्रणाली बनाएंगे, सिटीजन चार्टर बनाएंगे, लोक शिकायत प्रणाली बनाएंगे। तीसरा क्या करेंगे, आपको सिटीजन चार्टर के बाद और ग्रीवेंसेस अगर कुछ मिलेंगी, कुछ शिकायतें मिलेंगी, तो आपको अपना सिस्टम सही भी तो करना है। इसीलिए आपको तीसरा काम क्या करना है कि सर्विस डिलीवरी की कैपेबिलिटी एस डी सी, इस पे काम करना है, ठीक है। हमने पढ़ा क्या क्या, तीन model, citizen charter, G R M, grievance redressal mechanism और S D C, service delivery capability. Capability मतलब आपको अपनी क्षमता को बढ़ाना है, सेवा वितरण की क्षमता। हमने पढ़ा कि अगर किसी ने ग्रीवेंस कर ही दिया, किसी ने शिकायत कर दी, तो इसके बेसिस पे आप अपने सर्विसेज में कुछ सुधार करोगे। तो ये जो सुधार कर रहे हो कैपेबिलिटीज़ में, अपने अपनी जो क्षमता में सुधार कर रहे हो, इसी को एस डी सी कहते हैं। तो ये तीन चीज़ों से मिलकर बना हुआ आपका क्या, सिटीजन सॉरी सेवोत्तम मॉडल, ठीक है। इसको आप पढ़ लीजिएगा यहाँ पर, ये वाला पॉइंट। <coughs> नेक्स्ट पॉइंट है कि सेवोत्तम के अंदर सात स्टेप बताए गए। देखिए मैं सिटीजन चार्टर के अंदर भी मैंने आपको कुछ स्टेप्स बताई थी, उनको एक बार फिर से पढ़िएगा, यहाँ का पढ़िएगा ताकि कंफ्यूजन ना हो पाए। कैसे आपको अगर सेवोत्तम के अंदर एक सेवा उत्कृष्टता करनी है तो क्या क्या स्टेप्स आप उठाओगे। सबसे पहले भाई आप डिफाइन करोगे, define services and identify clients. अपनी सेवाओं को परिभाषित करेंगे और अपने ग्राहकों को पहचान करेंगे, उसी के हिसाब से डिफाइन करेंगे कि सिटीजन चार्टर में क्या होगा हमारे। फिर आप स्टैंडर्ड सेट करोगे कि हम जो जो सर्विस दे रहे हैं उसका स्टैंडर्ड क्या होगा, कितना देर में दे देंगे, कितना टाइम में दे देंगे, और अगर नहीं होता है तो क्या है, ये सब चीज़ें। फिर कैपेबिलिटीज़ अपनी बनाओगे आप, आपने जो अपना स्टैंडर्ड वगैरह सेट किया है, पर चल आपके पास वो स्टैंडर्ड की चीज़ें ही नहीं है, आपने बोल दिया कि हम क्या नाम है तीन दिन के अंदर सर्विस दे देंगे, उतने आदमी नहीं है आपके पास कि तीन दिन में आप काम कर दो, तो अपनी कैपेबिलिटीज़ बढ़ाओगे आप, अपनी क्षमता को बढ़ाओगे, फिर परफॉर्म करोगे आप, जो भी बनाया है सब पूरा उसके हिसाब से परफॉर्म करोगे। उसके बाद मॉनिटर करोगे कि जो हम परफॉर्म किए हैं तो क्या हम इसके सब चीज़ों पे खरे उतरे हैं, नहीं उतरे हैं तो आप इवेल्युएट करो अपने आप को कि क्यों नहीं खरे उतरे, क्या क्या सुधार कर सकते हो और उसके हिसाब से कॉन्टिन्यूसली इंप्रूवमेंट करो। ठीक है, एक बार फिर से पढ़िएगा, एक से एक जुड़ा हुआ है एक दूसरे से, इस तरीके से याद हो जाएगा आपको। ठीक है, तो हमने सेवोत्तम अब तक क्या क्या पढ़ा। सेवोत्तम है क्या? सेवा उत्तम होनी चाहिए, मतलब सर्विस की एक्सेलेंस, सेवा की उत्कृष्टता। इसने सरकार की मानसिकता को चेंज किया है, सिटीजन चार्टर से जुड़ा हुआ है, गुड गवर्नेंस जुड़ा हुआ है। ठीक है, उसके बाद आप क्या बोलोगे कि इसका उद्देश्य क्या है। उसके बाद आप बताओगे कि इसके तीन कंपोनेंट हैं। कंपोनेंट क्या है? Citizen charter, citizen charter, public govern, public grievance redressal और सर्विस डिलीवरी कैपेबिलिटी। कौन बनाता है? Department of administrative reform and public grievances. ठीक है, उसके बाद हमने क्या पढ़ा, कुछ स्टेप्स हैं, आगे बढ़ते हैं। इनिशिएटिव्स क्या क्या सेवोत्तम आपको कहाँ देखने को मिलता है, कहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि सरकार एक तरीके से सेवा की उत्कृष्टता को बढ़ाने की कोशिश कर रही है, यही है। अब आप न्यूज़पेपर में कई ऐसे स्टेप्स देखोगे, वहाँ पे आप इसको एग्जाम्पल के तरीके से अपनी नोट्स में नोट करते चलिए। मुझे जितने याद है मैंने यहाँ लिख दिया है, देखिए। Excuse me, department sorry bureau of Indian standards है, बी आई एस. तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने एक स्टैंडर्ड सेट किया है, एक स्टैंडर्ड सॉरी डेवलप किया है, एक मानक, मानक, उसका नाम क्या है? I S one five seven double zero two zero zero five, दो हज़ार पाँच में डेवलप किया ये स्टैंडर्ड। तो बी आई एस का जो ये स्टैंडर्ड डेवलप किया है, अब इसका उद्देश्य क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि बी आई एस ने डेवलप किया है इस स्टैंडर्ड को to certify organisation that fulfil the requirement of quality management system of Sevottam. मतलब सेवोत्तम के अंदर जो भी स्टैंडर्ड सेट किए जा रहे हैं मान लीजिए, ठीक है, उसको अगर आप फुलफिल कर रहे हो तो आपको मैं ये सर्टिफिकेट नंबर दे दूंगा कि हाँ इस डिपार्टमेंट की जो सर्विसेज हैं, इस डिपार्टमेंट की जो सेवाएं हैं वो B I S, B I S one five seven double zero certified है। अब आप जब वो सेवा लोगे या इनके जो भी कस्टमर हैं उनको ये पॉजिटिव एक तरीके के मैसेज जाएगा कि हाँ बी आई एस सर्टिफाइड है। जैसे आप सोना खरीदने जा रहे हो तो आप हॉल मार्क देखोगे ना, तो ये चीज़ें एक तरीके का सर्टिफिकेशन है। वैसे ही एक सर्टिफिकेशन ये है कि आपकी सर्विसेज जो है सेवोत्तम, अ, से कम कंप्लाई कर रही हैं, तो एक तरीके का सर्टिफिकेशन है। डेवलप किसने किया है इसको? बी आई एस ने किया है। नाम याद रखना one one five seven double zero two zero zero five, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। दूसरा क्या है, पहला हमने पढ़ लिया कि भाई बी आई एस ने डायरेक्टली एक स्टैंडर्ड ही सेट कर दिया है, पहला पॉइंट ये हो गया सेवोत्तम के लिए। दूसरा पॉइंट क्या है, दिल्ली में आपने सुना होगा और दिल्ली में रहते हैं लोग जानते हैं कि दिल्ली में कई सारे ऐसे सर्विसेज हैं, कई सारे ऐसी, आ, सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं जिनकी होम डिलीवरी करवा देती है दिल्ली सरकार। तो अगर ऐसा कुछ कर रही है दिल्ली सरकार तो इस सेवा की उत्कृष्टता इससे ज़्यादा क्या होगी भाई। तो ये एक तरीके का आप एग्जाम्पल लिख सकते हो।
अब एक तो होम डिलीवरी वाला एंगल है, एक तो ये कि टाइम बाउंड अगर मैं कर दूँ कि आपको तीन दिन के अंदर मिल जाएँगी ये चीज़ें, तो ये भी तो एक तरीके की सेवा की उत्कृष्टता है। तो यहाँ पर एक एक्ट लेके आई थी Delhi government, Delhi right of citizen to time bound delivery of services act 2011। ये एक्ट है, ये पूरा एज इट इज़ नाम नहीं याद रखना है, बस याद रखना है कि दिल्ली ने कोई ऐसा एक्ट लाया है, ठीक है। तो तीन पॉइंट अभी तक अपने। चौथा पॉइंट क्या है, अभी बहुत रिसेंट मेरे हिसाब से अगस्त में, अगस्त में, अगस्त 2020 में ये स्कीम लेके आई सरकार, transparent taxation honouring the honest platform, पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है डायरेक्ट टैक्सेस के लिए, इनकम टैक्स वगैरह जो मामला है उसमें, उसमें क्या कह रहा है कि जो डायरेक्ट टैक्स पेयर्स हमारे इनकम टैक्स पेयर्स हैं उनके कुछ राइट्स होने चाहिए। अगर टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो उनके अंदर कितने दिन में जो भी पैसे वगैरह आने हैं वो कितने दिन में मिल जाने चाहिए, उनको उसके क्या फ़ायदे मिल रहे हैं। एक तरीके का ये भी सिस्टम गवर्नमेंट करना चाहती है कि अगर आप डायरेक्ट टैक्स पेयर्स हैं तो आपको कहीं ना कहीं कुछ कुछ सुविधाएँ हम देंगे, ठीक है, आपको <clears throat> कुछ सुविधाएँ प्रोवाइड की जाएगी। तो ये क्या कह रहा है कि एक तरीके से सेवा की उत्कृष्टता, कि पहले क्या मानसिकता थी कि आपको टैक्स देना तो देना ही भाई, नहीं दोगे तो फिर वो घर में घुसेंगे, छापा मारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, तुम्हारा मोबाइल पकड़ के जब्ता कर लेंगे, तो ऐसे ऐसे जो चीज़ें हैं, ठीक है। इससे हट के अभी मानसिकता में चेंज क्या हो रहा है कि आपको हम म्यूचुअल रिस्पेक्ट देंगे कि आप इनकम टैक्स दे रहे हो तो हम भी आपको अपने तरफ से कुछ फ़ायदे वायदे देंगे। अब वो फ़ायदे किस तरीके होंगे आगे स्कीम जो भी बनेगी देखा जाएगा, लेकिन एक तरीके की मानसिकता में आपको परिवर्तन देखने को मिल रहा है कि जो भी ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स हैं तो उनको एक सम, ईमानदार सम्मान देने की बात है, ये सब जो चीज़ें हैं। तो ये एक प्लेटफॉर्म अभी हाल ही में लॉन्च किया गया अगस्त में। वन नेशन वन स्टैंडर्ड की बात की जा रही है कि पूरे पूरे देश में कुछ जो सर्विसेज हैं उनके लिए एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया जाएगा, ठीक है, कि भले वो नॉर्थ में मिले या साउथ में मिले, इसे एक ही स्टैंडर्ड की कंप्लाई होनी चाहिए वो सारी सारी सर्विसेज। तो इस तरीके से वन नेशन वन स्टैंडर्ड अभी बहुत रिसेंट स्कीम है ये। तो one nation one one standard, transparent taxation, honouring the honest. फिर एक बिल था, देखिए अभी बिल है, ये विधेयक है, अभी ये एक्ट नहीं बना है 2011 का। जैसे दिल्ली ने पास कर दिया ना एक्ट अपना कि time bound delivery of services, वैसा ही पूरे देश के लिए मतलब पार्लियामेंट में एक बिल लाया गया था, लेकिन ये अभी पार पास नहीं हो पाया। तो आप अपने सजेशन में ये पॉइंट लिख सकते हो कि इस बिल को पास करें तो भी एक sevottam की तरफ हम आगे बढ़ सकते हैं। अब sevottam में आप ई गवर्नेंस वाले सिस्टम भी लिख सकते हो, ई गवर्नेंस, ठीक है।
मान लीजिए आपका डिजी लॉकर है, डिजी लॉकर, तो आप देखोगे कि आपको मतलब अब वो ट्रैफिक पुलिस वाले उस तरीके से परेशान नहीं कर सकते, क्योंकि आप फिर अपना मोबाइल में ही सब उनको दिखा दिया, या फिर जो भी डॉक्यूमेंट कोई गवर्नमेंट, अ, डिपार्टमेंट है वो डायरेक्टली आपकी डिजी लॉकर अकाउंट में भेज देता है। तो ये जो च-, सारी सुविधाएँ हैं, तो ई गवर्नेंस को जो भी इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं वो भी आप sevottam के अंदर यूज़ कर सकते हो एज एग्जाम्पल। तो ये रहा हमारा sevottam वाला क्वेश्चन। क्वेश्चन थर्ड की तरफ बढ़ते हैं, gs paper 3, कि ऑयल स्पिल्स जो होते हैं, तेल का रिसाव होता है, अभी बहुत रिसेंटली न्यूज़ में था। तो ऑयल स्पिल्स के इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट तो हैं भाई, पर्यावरण पे उनके गलत इम्पैक्ट पड़ते हैं, लेकिन उसके सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या है। देखिए सोशल और इकोनॉमिक और इम्पैक्ट बनाना बहुत आसान है यार, कोई भी लिख लेगा आंसर ऐसा, लेकिन कुछ अगर एग्जाम्पल और रियल लाइफ ना तो आपका आंसर अच्छा बनेगा। इस क्वेश्चन में मैं कुछ और नहीं सिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि ये सब, सब लोग लिख लेंगे ऐसा क्वेश्चन। बस हाँ कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूँ जो अपनी नोट्स में आप लिख लीजिएगा, ठीक है। और कुछ करंट अफेयर्स के एग्जाम्पल कि अभी अंबरनाया रिवर है, अंबरनाया रिवर है आर्कटिक क्षेत्र में, वहाँ पे ऑयल लीक हुआ था। एक बार गूगल करके वो फोटो देखिएगा उसकी, पूरी नदी लाल पड़ गई है, पूरी रेड। तो अंबरनाया रिवर है आर्कटिक क्षेत्र में, रशिया में, ठीक है, नॉरिल्स्क एरिया वहाँ पर। और अभी मॉरिशस में आपने देखा होगा कि यहाँ पर भी अभी हाल ही में क्या हुआ है, ऑयल स्पिल हुआ है, तेल का रिसाव हुआ है। और टैंकर जो जाते हैं तेल लेकर के, उनमें से तेल बह जाता है, गिर जाते हैं, वो, अ, डैमेज हो जाता है। किसी भी तरीके से अगर ऑयल जो है उसका रिसाव पानी में मरीन एरिया पे हो जा रहा है तो तेल रिसाव की घटना होती है, ठीक है। दो एग्जाम्पल क्या पढ़ा हमने, अंबरनाया कहाँ है आर्कटिक में, और मॉरिशस का। तो इस तरीके से आप इंट्रोडक्शन के साथ शुरू कर सकते हो कि जो, अ, recent oil leaks into the environmentally fragile Ambarnaya river of Arctic region and lagoons of Mauritius can cause state of environmental emergency and they also have huge social and environment cost, environmental cost involved, ठीक है। ये हो गया इंट्रोडक्शन। अब आप बता दो सीधे सीधे कि इन्वायरमेंटल कॉस्ट क्या है, सोशल कॉस्ट क्या है और इकोलॉजी इकोनॉमिक कॉस्ट क्या है। बस हो गया क्वेश्चन कि पर्यावरण संबंधी चिंताएँ क्या है भाई। कि तेल जो होता है वो आपको पता है कि तेल पानी के ऊपर हमेशा तैरता है। जब ये पानी के ऊपर तैरेगा तो ये सनलाइट को ब्लॉक करेगा, सनलाइट को ब्लॉक करेगा तो यहाँ पे जो फोटोसिंथेसिस होता था वो नहीं होगा। जो भी ऑक्सीजन है उसका यूज़ तो लगातार हो रहा है, यहाँ पे जानवर रह रहे हैं उनकी वजह से वो यूज़ कर रहे हैं, बाकी यहाँ पर जो भी पहले से बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उनका क्या ऑक्सीडेशन हो रहा है, वो मान लो डिग्रेड हो रहे हैं, वो सड़ रहे हैं, तो इस प्रोसेस में ऑक्सीजन यूज हो रहा है। तो आप ये क्या देखोगे कि ऑक्सीजन का यूज़ तो लगातार हो रहा है लेकिन ऑक्सीजन प्रोड्यूस नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि फोटोसिंथेसिस हो नहीं रहा है। फोटोसिंथेसिस क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि तेल की सतह जमी हुई है जो सनलाइट नहीं आने दे रही है। तो आप ये देख रहे हो क्या कि सबसे पहला रीज़न, सबसे पहला इम्पैक्ट क्या होगा कि सनलाइट को प्रिवेंट करेगा, उसकी वजह से मास किल देखने को मिलेगा। बहुत बड़ी संख्या में वहाँ के जो पेड़ पौधे जानवर, अ, और मछलियाँ हैं वो मर जाती हैं, ठीक है, एक ये रीज़न। दूसरा, अगर एक कोरल एरिया, जैसे मॉरिशस का भी मैंने बताया कि मॉरिशस के जो एरियाज हैं, लगून वाला जो एरिया, वहाँ पर ही ऑयल स्पिल हो गया, तो ऐसे केस में कोरल विरंजन, मूँगे का विरंजन मतलब वो जो अपना उनका कलर वाइट हो जाता है वो देखने को मिलेगा, या डाई कर जाएँगे, वो मर जाएँगे, ठीक है। एक्सक्यूज मी, अगर यही कोस्टल एरिया तक पहुँच गया ये तेल बह करके कोस्टल एरिया में पहुँच जाता है, तो वहाँ पे जो मैंग्रोव वाले क्षेत्र हैं, वेटलैंड है, जो यहाँ के फाइबरस प्लांट्स हैं या ग्रासेस हैं, ये तेल को एब्जॉर्ब करती हैं, तेल को सोख लेती हैं। उसकी वजह से क्या होगा, नुकसान पहुँचता है इन पौधों को, और क्षेत्र का जो भी जो हैबिटेट है ना, वन्य जीवों के लिए जो आवास है, उस पर अनुपयुक्त हो जाता है वो, या बहुत ही प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ठीक है। फिर क्या है, oil spill can disrupt migratory pattern contaminating the areas where migratory birds normally stop. कि अगर कोई माइग्रेटरी बर्ड इंडिया में आती है या उस पर्टिकुलर क्षेत्र में आती है जहाँ ऑयल स्पिल हुआ है, जाहिर सी बात है कि इस डिज़ास्टर के बाद वो वहाँ नहीं आने वाली है। दूसरा क्या है, ऑयल जब फेदर्स जो कि इनके पंख होते हैं, सी बर्ड हो गया या कोई और बर्ड्स हो गई जो पानी के आसपास रहती हैं, तो उनके तेल, तेल जो होते हैं उनके पंखों में चिपक जाएँगे। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे जल्दी क्या होगा कि तो उड़ नहीं पाएँगे, लेकिन सिर्फ उड़ना ही नहीं होता है, बेसिकली इनकी जो वाटर प्रूफिंग है और इनका जो इंसुलेशन है, इंसुलेशन मतलब हीट से अपने आप को बचाने की जो प्रैक्टिस, इनकी जो प्रैक्टिस कह लो या कैपेबिलिटी कह लो, वो चीज़ को भी ऑयल जो है वो इफेक्ट करता है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो उसकी वजह से होगा क्या कि पहले तो उड़ नहीं पाएँगे, उसकी वजह से मरेंगे कुछ लोग, बाकी इनका वाटर प्रूफिंग नहीं तो हाइपोथर्मिया या ओवर हीटिंग, या तो बहुत ठंड से या बहुत गर्मी से ये मर जाती हैं, ठीक है। ये दोनों वर्ड आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, थोड़ा स्पेसिफिकली लिखना है आप। एक तो तरीका ये है कि डायरेक्टली लिख दो कि इससे भाई जानवरों को बड़ा बुरा असर पड़ेगा। एक तो ये है कि थोड़ा सा बस एक ऐसे ही कर लो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट, फिर ये लिख दो बर्ड्स, बर्ड्स में हाइपोथर्मिया और ओवर हीटिंग, इस तरीके से कुछ लिख सकते हो, फिशेस, और उसमें जो जो इंपॉर्टेंट एकदम स्ट्राइकिंग पॉइंट्स हो उस तरीके से आप लिख दो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट एग्जामिनर को देखने को मिलेगा, ठीक है। अब एक एग्जांपल देखिए, मैंने जो बताया था कि एक्सॉन वाल्देज ऑयल स्पिल हुआ था, इसमें दो लाख पचास हज़ार सी बर्ड मारी गई थी, मतलब ये बहुत पहले हुआ था, इसलिए इस पर डिटेल में स्टडी हुई है। डिटेल में स्टडी ने बताया कि दो लाख पचास हज़ार सी बर्ड मारे गए थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सोशल और इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या देखने को मिलता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जिस क्षेत्र में हो जाएगा तो ये जो भी मरीन एरियाज होते हैं, यहाँ पे जो लोकल कम्युनिटी होती है वो डिपेंड करती है कई चीज़ों के लिए इस पूरे मरीन एरिया पे, मतलब उनका लाइवलीहुड भी यही है, ठीक है, टूरिज्म से आ रहा है कुछ पैसा, बाकी फिशेज वगैरह से ये लोग कमा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें ब्लॉक्ड हो जाती हैं, ठीक है।
दूसरा क्या है <clears throat> कि 2013 का एक एग्जांपल आप लिख सकते हैं कि मलेशिया में एक ऑयल स्पिल हुआ था, उसकी वजह से 2013 की ऑयल स्पिल की वजह से तीन लाख लोगों के लिए, तीन लाख लोगों की जो वाटर सप्लाई है उसको इंटरप्ट कर दिया था किसने, उस ऑयल स्पिल ने। वहाँ पे डीसैलिनाइजेशन प्लांट लगा होगा समुद्र के पानी को, तो इस तरीके से <clears throat> उसको क्या किया, बाधित किया किसने, ऑयल स्पिल ने। फिर क्या है, यहाँ पे एक एग्जांपल 2019 में स्टडी किया है नाइजीरिया में। नाइजीरिया देखिए अफ्रीका की कंट्री है और अफ्रीका में इसके पास लार्जेस्ट रिजर्व है, लार्जेस्ट रिजर्व है तेल का। तो यह फिर अफ्रीका के लार्जेस्ट ऑयल प्रोड्यूसर है, डिस्कवर्ड दैट ऑयल स्पिल ने इंक्रीज कर दिया क्या, नियोनेटल मोर्टेलिटी को 38% से, ठीक है। मतलब हर एक हज़ार जीवित बच्चों पे कितने बच्चे मरे हुए पैदा होते हैं, ठीक है। तो ये है <coughs> इसमें कितना बढ़ गया, ये 38% बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि एक ऑयल स्पिल की वजह से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल आप लिख सकते हैं, ये दो एग्जांपल, इसे आप ज़रूर नोट करिएगा। फिर ऑयल स्पिल्स जो होते हैं, एक रिसर्च में ये पाया गया कि करीब तीस साल तक, तीस साल तक जहाँ पर भी ये मतलब ऑयल स्पिल हुआ है, तीस साल तक उस एरिया में जमे रह सकते हैं, ठीक है। तीस साल तक वहाँ पर सिंक करते रहेंगे और उस एरिया को प्रदूषित उसी तरीके से करते रहेंगे। उन्नीस सौ उन्यासी, नाइनटीन एट्टी नाइन में एक्सॉन वाल्डेस तेल रिसाव हुआ था, ठीक है। और तब से लगातार साफ सफाई होने के बाद भी, तब से लगातार 1989 में एक्सॉन वाल्डेस ऑयल स्पिल हुआ था, जिसको मैंने अभी पहले बताया। छब्बीस हजार gallon of oil were still trapped in the sand along Alaska shore line, ठीक है। मतलब ये कह रहा है कि 1989 में ये तेल रिसाव हुआ, लेकिन आज तक छब्बीस हजार गैलन जो तेल है वो वहाँ की सैंड में जम चुका है। ये वाले पॉइंट से जोड़ के आप देखिए, पहले वाले पॉइंट से, ठीक है। ऑयल स्पिल, ऑयल पोल्यूशन तो होता ही है, लेकिन देखिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट एक सामने आया है कि हाउएवर नासा एक फैक्ट देता है, कहता है कि however account for oil spills account for less than ten percent of global marine oil pollution problem. Global level पे ऑयल पोल्यूशन से, ऑयल पोल्यूशन से जो मरीन एरिया को, समुद्री क्षेत्रों को नुकसान हो रहा है, उसमें ऑयल स्पिल, तेल रिसाव का कितना कंट्रीब्यूशन है, सुनिएगा फिर से। मतलब मरीन पॉपुले मरीन पोल्यूशन की बात हम करते हैं तो मरीन पोल्यूशन में ऑयल स्पिल का कितना परसेंट रोल है, तो सिर्फ दस परसेंट है। मतलब बाकी नब्बे प्रतिशत कहाँ से पहुँच रहा है, बाकी नब्बे प्रतिशत वो तेल की, की वजह से नहीं पहुँच रहा डायरेक्टली, वो ज़मीन से जो तरह तरह के पोल्यूशन वहाँ पहुँच रहे हैं उनका मेजर रोल रहा है, ठीक है। ये कौन कहता है, ये नासा कहता है।
तो ये आप एक पॉइंट लिख सकते हो अपने कंक्लूजन के टाइम पे कि इसलिए अगर ऑयल स्पिल जैसे सिचुएशन या मरीन पॉल्यूशन वाला अगर क्वेश्चन आता है तो वहाँ पे ज़्यादा अच्छा पॉइंट रहेगा कि मरीन पॉल्यूशन में ऑयल स्पिल तो है ही, लेकिन ये केवल दस प्रतिशत रोल प्ले कर रहा है, मेजर प्लेयर तो कोई और है, और यहाँ पे लिखा हुआ है कौन है, ठीक है, ये हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर फोर है कि भारतीय दर्शन के हिसाब से पुरुषार्थ और आश्रम प्रणाली के बारे में आपको एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। आगे क्वेश्चन मैं कभी बनाऊंगा कि इनका एथिक्स में क्या रोल है, या इंडियन एथिक्स में, इंडियन एथिक्स से कई सारे सोर्सेज हम पढ़ चुके हैं, उसमें से एक सोर्स ये भी है, तो ये कैसे हमारे एथिक्स को गाइड करता है, ठीक है। तो दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं कि पुरुषार्थ क्या है और आश्रम क्या है। तो as per Indian text every human must pursue Purusaarth, हर मनुष्य को पुरुषार्थ का अनुसरण करना चाहिए। यह अब यह पुरुषार्थ है क्या? ये सत्य को प्राप्त करने का या मोक्ष को प्राप्त करने का एक रास्ता है। तो अभी तक तो कुछ खास समझ में आया नहीं होगा। तो आप कह रहे हो कि पुरुषार्थ को हर इंसान को फॉलो करना है, क्यों फॉलो करना है? सत्य चाहिए या मोक्ष चाहिए तो फॉलो करो, चलिए ठीक है। है क्या ये? बेसिकली ये है ऑब्जेक्ट ऑफ ह्यूमन परस्यूट। हम जो भी कर्म करते हैं, हमारे हर कर्म का कुछ उद्देश्य होता है, तो उन उद्देश्यों को चार भागों में बांट दिया गया है। आप या तो धर्म के लिए कर रहे हो या कर्म, सॉरी अर्थ के लिए कर रहे हो या काम के लिए या मोक्ष के लिए। तो अब समझ में आ रहा होगा आपको कि पुरुषार्थ चार हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। क्या है ये? ये है ऑब्जेक्ट ऑफ ह्यूमन परस्यूट, मतलब मानव कर्मों के उद्देश्य हैं। जो भी मानव के कर्म हैं उनका कुछ उद्देश्य है। उद्देश्य चार भागों में बांट सकते हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। इस प्रकार ये क्या है? ये हर इंसान को फॉलो करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये सत्य की तलाश और मोक्ष प्राप्त करने के मार्ग है। अभी आपको ये पूरा पेज समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अब धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के बारे में यूजुअली आपको पता ही होगा, लेकिन फिर से पढ़ लेते हैं एक बार। धर्म क्या है? मोरालिटी वगैरह, नैतिकता के से रिलेटेड अगर कोई आप काम कर रहे हो उससे रिलेटेड जो भी सोचना है, थॉट्स है, ये सब क्या है? धर्म वाली बातें हैं। अर्थ क्या है? अर्थ मतलब इकोनॉमिक बातें जो है, इकोनॉमिक एक्ट, ठीक है, जिससे आपको पैसे की वृद्धि हो रही है, ये सब जो है क्या इकोनॉमिक वैल्यूज़ वाली जो है वो क्या है? अर्थ है। काम क्या है? काम है प्लेजर, किसी भी तरीके का आनंद, वो शारीरिक आनंद हो, मानसिक आनंद हो, तो ये जो भी मतलब दैहिक सुख हो, तो ये जो चीज़ें आती हैं वो किसमें आती हैं? काम में आती हैं। लव है, प्लेजर है। मोक्ष, मोक्ष मतलब क्या? लिबरेशन है एक तरीके का। आध्यात्मिक मूल्य जो होते हैं वो आते हैं किसके अंदर? लिबरे, मोक्ष के अंदर। अब इनके बारे में डिटेल में थोड़ा। <clears throat> धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। देखिए एक कॉन्सेप्ट होता है इंडिया में, आपने पढ़ा होगा ऋण का। ऋण, ऋण मतलब होता है, ऋण मतलब आपने किसी का उधार ले रखा है, उधार। तो फिलॉसफी में ऋण क्या है? वो कहते हैं कि कुछ कई तरीके के ऋण है, जैसे देव ऋण है, पितृ ऋण है, ठीक है। तो इस तरीके के कई सारे ऋण बना रखे हैं, ऋषि ऋण है। तो जैसे आप देव देवताओं के देवताओं से आप मतलब देवता के आप ऋणी हैं एक तरीके से। कैसे हैं? क्योंकि देवताओं ने एक तरीके का ऐसा माहौल बनाया, एक यहाँ पे धरती को इस्टेब्लिश किया, धरती पे लाइफ को इस्टेब्लिश किया, इसकी वजह से आपका जो जीवन है तो आप एक तरीके का ऋण है आपके ऊपर उनका, ठीक है। तो आपको उसको चुकाना है, आप कैसे चुकाओगे? आप यज्ञ वगैरह करके देव ऋण को चुका सकते हो। पितृ ऋण क्या? आप पिता के प्रति आपका ऋण है, ठीक है। आपका जो जीवन है वो पिता ने आपको दिया है, तो इस पूरे जीवन में एक एक सांस जो आप जी रहे हो वो पिता की वजह से है। तो पितृ ऋण जो होता है तो उसको आपको चुकाना है। तो बेसिकली कहना क्या चाह रहा हूँ कि कुछ ऋण के कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे क्यों पढ़ा रहा हूँ? क्योंकि देखिए अभी यहाँ पे आएगा धर्म और पुरुषार्थ के साथ ये जुड़ा हुआ टॉपिक है। धर्म, धर्म मतलब होता है जिसको हम धारण कर सकें, ठीक है, दैट वी कैन वियर या दैट वी कैन बियर होना चाहिए बेसिकली, जिसको हम धारण कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होते हैं धर्म, आपको जो भी समझ में आता है कि जो भी चीज़ हमारे ड्यूटी को बताए, हमारे लिए सही और गलत को डिफरेंशिएट करे, ठीक है, हमें सही रास्ते को दिखाए और जीवन जीने के सही रास्ते को सिखाए, वह क्या है? वो धर्म की बातें हैं। तो अब धर्म हमने पढ़ा कि हिंदू फिलॉसफी ये भी कहती है कि हमको अपने ऋण चुकाने हैं, तो इस तरीके से धर्म क्या हो गया? हर वो एक्शन जिससे आप अपने किसी भी तरीके के ऋण चुका दिए वो क्या है? वो धार्मिक एक्ट हो गई, ठीक है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि धर्म जो है वो क्या है ये आपको समझ में आ गया कि जो भी अच्छी चीज़ें हैं, पॉजिटिव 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 चीज़ें हैं वो धर्म है। इनको क्या क्या होगा धर्म, ठीक है, क्या होगा धर्म, ये अलग अलग जगह से आपको पता चलता है। एक धर्म ये है कि आपको अपने ऋण चुकाने हैं, ऋण कई तरीके के हैं। दूसरा धर्म क्या है? दूसरा धर्म ये है, दूसरा धर्म ये है, मान लीजिए कि आपको अपने गुरु की आज्ञा का पालन करना है, तो ये एक धर्म हो गया, इसको आपको अपने काम के थ्रू अचीव करना है। ऋण है, इसको आपको अपने काम के थ्रू अचीव करना है। जब इस काम को आप करेंगे तो क्या कहलाएगा? ये धार्मिक कार्य कहलाएगा, ठीक है, ये हो गया। तो वेरियस सोर्सेज क्या हो सकते हैं? ऋत हो सकता है, ऋण हो सकता है, पुरुषार्थ हो सकता है और आश्रम भी हो सकते हैं। तो चारों पुरुषार्थ, अर्थ, काम, मोक्ष। देखिए अर्थ मतलब पैसा कमाना, काम और मोक्ष, ये भी तीनों आपके धर्म के अंदर आएंगे।
कैसे आएंगे अब देखिए, चार पुरुषार्थ हमने पढ़े अभी तक, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। धर्म के अंदर मैंने बताया कि आपकी जो भी ड्यूटीज़ हैं वो धर्म के अंदर आपकी आती हैं, ठीक है। जो भी आपकी ड्यूटीज़, आपकी एक ड्यूटी थी क्या कि आपको अपने ऋण को चुकाना है। ऋण अलग अलग तरीके से हमारे फिलोसफी में बताए गए हैं, उनकी बात हमने की। आपको काम की प्रक्रिया को भी फॉलो करना है। काम मतलब जो भी आप अपने फिजिकल प्लेजर्स को पूरा करते हो। अच्छा, इसी के थ्रू जब, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा तो फिर रिप्रोडक्शन होगा और बच्चे पैदा होंगे। तो जो जीवन, जीवन है ना, उसको सर्वाइव, सर्वाइवल कराना है, मतलब लाइफ इस सोसाइटी में चलती रहनी चाहिए। तो एक तरीके की आपकी ये ड्यूटी ये भी हो जाती है। तो ये एक तरीके का सर्वाइवल जो है सोसाइटी का, इस पूरी धरती का, वो चलेगा इसकी वजह से। तो इस तरीके से काम अभी क्या है आपका, एक धर्म है, एक ड्यूटी हो गई। मोक्ष के प्रति आपको काम करना है। मोक्ष के तरीके के लिए जब आप काम करोगे तो और भी कई सारे पॉजिटिव चीज़ें होती हैं, तो ये भी आपकी एक ड्यूटी हो गई, ठीक है। अर्थ क्यों कमाना है, पैसा क्यों कमाना है? देखिए आपका मैंने बताया कि कुछ ऋण है, ऋण क्या था, पितृ ऋण था, यज्ञ करना है, कुछ करना है, तो आपको कैसे करोगे आप, पैसा चाहिए, अर्थ चाहिए, ठीक है। अर्थ के थ्रू आप दान दोगे। ऐसे लोग होंगे जो मोक्ष के लिए घर से निकल चुके हैं, मतलब उनका जीवन किसमें चल रहा है, भिक्षा पे चल रहा है। तो भिक्षा इनका मोक्ष वाला काम पूरा हो सके इसलिए आपको अर्थ कमाना है। आप पैसा कमाएंगे, कोई तो पैसा कमा रहा है, कोई पैसा कमाएगा तो इनको फिर वो क्या करेगा, दान दक्षिणा देगा। तो ये एक तरीके से चारों आपस में जुड़े हुए हैं, ये है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ रहा तो फिर से एक बार आप लोग वीडियो देखिएगा, समझ में आ जाएगा ये पूरा क्वेश्चन। तो इनके बारे में धर्म हमने पढ़ लिया, अर्थ के बारे में पढ़ा आपने, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो भी हैं। अब गृहस्थ आश्रम, आश्रम अभी हम पढ़ेंगे। <clears throat> गृहस्थ आश्रम में अर्थ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। आप गृहस्थ में अपनी आपकी फैमिली है तो फैमिली को कैसे खाना पीना खिलाएंगे, क्योंकि आपको अर्थ वाले काम तो करने ही पड़ेंगे, ठीक है। फिर अर्थ से ही आप अपने ऋणों का भी ऋण जो है आपके वो चुका सकते हो, आप उनसे उनसे और ऋण हो सकते हो, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं, तो ये अर्थ का इंपॉर्टेंस ये हो गया। काम का इंपॉर्टेंस क्या है मैंने आपको बताया कि सोसाइटी में लाइफ जो है वो चलती रहती है, एक इंपॉर्टेंस तो यही हो गया, ठीक है, एक मेजर इंपॉर्टेंस ये हो गया। दूसरा, ठीक है, तो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई। लास्ट है मोक्ष। मोक्ष आपको पता है कि लिबरेशन किस चीज़ से, बर्थ और डेथ वाली साइकिल से छुटकारा पाना, यही होता है मोक्ष। चार आश्रम हमने पढ़े हैं अभी। चारों आश्रम कौन कौन से इंडिया में, सॉरी इंडियन फिलोसफी के अकॉर्डिंग, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। सौ साल की एवरेज लाइफ मानी गई थी और उसके हिसाब से पच्चीस पच्चीस साल का डिवीजन किया गया था। पच्चीस साल ब्रह्म ब्रह्मचर्य, फिर गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ और पचहत्तर से सौ में क्या चलेगा, संन्यास, ठीक है। अब इसको आप इस टॉपिक को उससे जोड़ के चलिएगा, थोड़ा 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 आप ऋण से भी जोड़िएगा, थोड़ा थोड़ा आप पुरुषार्थ यानी कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष से जोड़िएगा।
तो अब सुनिएगा ध्यान से, इस सौ साल की ज़िंदगी मानी गई, चार आश्रम में बांटा गया, गृहस्थ, सॉरी ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये चारों चीज़, ये चारों आपकी ड्यूटीज़ हैं लाइफ में, चार ऑब्जेक्टिव हैं, ये आपको फॉलो कर रहे हैं इन अलग अलग आश्रम्स के थ्रू, ठीक है। मतलब आप जब ब्रह्मचर्य में रहते हो तो आपके धर्म अलग होगा, आप अर्थ वाले काम तो नहीं कर रहे हो तो आप काम वाले काम नहीं करोगे, मोक्ष के काम आप तो नहीं ही कर रहे हो, ठीक है। गृहस्थ में आप जाओगे तो आप धार्मिक कार्य भी कर रहे हो, अर्थ वाले काम भी कर रहे हो, काम वाले काम भी कर रहे हो। वानप्रस्थ में धर्म के काम करोगे आप, अर्थ के काम छोड़ोगे, धीरे धीरे छोड़ दोगे आप, काम के काम बिल्कुल छोड़ दोगे, मोक्ष का धीमे धीमे आप करते रहोगे। संन्यास में धर्म चल रहा है और सिर्फ और सिर्फ मोक्ष चल रहा है, ठीक है। इस तरीके से याद रखना है। तो आश्रम है क्या? A place of spiritual shelter, ठीक है, एक आध्यात्मिक आश्रय का स्थान है, एक ऐसा स्थान है, एक, एक तरीके की एक स्टेज बनाई गई है अलग अलग लाइफ की, लाइफ को डिवाइड करके चार भागों में, और हर एक स्टेज पे आपका कुछ आध्यात्मिक विकास हो रहा होता है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, आश्रम, ठीक है। चार आश्रम हमने पढ़ लिया। और different duties are assigned to a person in different ashram. अभी हमने पढ़ा कि हर आश्रम में आप अलग अलग आश्रम में आपके लिए डिफरेंट ड्यूटीज असाइन की गई हैं, थोड़ा डिटेल में इनको पढ़ेंगे। ब्रह्मचर्य में है आप तो क्या क्या आपके लिए ड्यूटीज होती हैं। सबसे पहले ब्रह्मचर्य मतलब स्टूडेंट लाइफ, बच्चा घर से निकलेगा, पच्चीस साल तक उसको गुरुकुल में रहना है, ब्रह्मचर्य को फॉलो करना। ब्रह्मचर्य में सेलिबेसी होती है, ठीक है, <coughs> मतलब उसे शादी तब तक नहीं करनी है, वो अपने गुरुकुल, गुरुकुल में रहता है। यहाँ का उद्देश्य क्या है? बच्चे के अंदर मूल्यों का विकास करना है, ठीक है, डिफरेंट वैल्यूज़ का विकास करना है। कैसे करना है? देखिए यहाँ पर बच्चा मांग के खाता है, आल्म्स मांग के खाएगा। जब वो मांग के खाएगा तो उसके अंदर करुणा डेवलप होगी, कंपैशन, उसके अंदर घमंड नहीं आएगा, क्योंकि उसको ये पता है कि उसके जीवन में हर एक दिन अभी तक उसने कैसे जिया है, वो किसी और की दया की वजह से वो जिंदा है, तो उसके अंदर कंपैशन डेवलप हो रहा है, ठीक है। उसके प्रति फूड के प्रति इज्जत बढ़ेगी, फूड के प्रति खाने के महत्व वो समझेगा। तो एक वैल्यू आप ये देख रहे हो। दूसरा क्या कि वो ब्रह्मचर्य फॉलो कर रहे हैं। तीसरा गुरुकुल में है तो गुरु की सेवा करते हैं, ठीक है। तो किसी भी <clears throat> राजा का बेटा हो या किसी व्यापारी का बेटा हो, उसको सिमिलर काम करने हैं। तो एक तरीके से सोसाइटी में इगैलिटेरियन या समतावादी समाज बनाने में मदद करता था, ठीक है। तो हमने ये देखा ब्रह्मचर्य में क्या है, इनके प्राइमरी इंटेंशन क्या थे, प्राथमिक मंशा क्या होती थी इनकी, ठीक है। दूसरा क्या है, serve the guru, hear, study and assimilate the Vedas. और यहाँ पे क्वालिटीज, ये निम्न क्वालिटीज को डेवलप करना है। विनम्रता आनी चाहिए, अनुशासन होना चाहिए, विचार की शुद्धता होनी चाहिए, स्वच्छता, कोमलता, ठीक है।
तो ये इस तरीके से ब्रह्मचर्य के अंदर ये चीज़ें हैं। बाकी आप इसको किससे जोड़ोगे? आप पुरुषार्थ से जोड़ सकते हैं, ठीक। गृहस्थ में क्या करना है, मैरिज करेंगे, मैरिज होती है, ठीक है। अर्न करना आपको मनी यहाँ पर, मतलब क्या क्या देख रहे हैं आपको मिल रहा है, काम भी देखने को मिल रहा है, अर्थ भी देखने को मिल रहा है, और धर्म तो है ही, ठीक है। ये तीन चीज़ देखने को मिल रही है यहाँ पर। अब यहाँ पे आप अपने जो डिफरेंट तरीके के ऋण है, पितृ ऋण हो गया, ऋषि ऋण हो गया, देव ऋण हो गया, उनको चुका सकते हैं, ठीक है। तो गृहस्थ आश्रम में एक जो आपके जो ड्यूटीज़ असाइन की गई हैं अलग अलग आश्रम में, तो गृहस्थ आश्रम के दो ड्यूटीज़ आपको देखने को मिल गई हैं। फिर क्या है कि आपको धर्म, अर्थ और काम जैसे पुरुषार्थों के लिए कार्य करना है, ठीक है। टीच करना है बच्चों को, चैरिटी और प्रमोट करना है, एथिकल लिविंग को प्रमोट करना है। तो ये हो गया गृहस्थ के ड्यूटीज़। फिर क्या है, वानप्रस्थ, पचास साल के बाद पचास से पचहत्तर की तरफ वानप्रस्थ मतलब वन की तरफ प्रस्थान करिए। पूरे तरीके से नहीं जाना है, लेकिन धीरे धीरे आप अपना जो शारीरिक सॉरी वैवाहिक जीवन है तो उससे थोड़ा थोड़ा आपको दूर जाना है। आपकी जो गृहस्थ ड्यूटीज़ हैं उनको आप धीरे धीरे कंप्लीट करिए। गृहस्थ के जो भी आपकी ड्यूटीज़ हैं उनको कंप्लीट करते हुए धीमे धीमे अपने आप को रिटायर करिए। ग्रेजुअली रिटायर करना है फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी से, और अपना मन धीरे कहाँ ले जाना है आपको, स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके चलना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ग्रेजुअल शिफ्ट हो रहा है। नेक्स्ट स्टेज क्या है, मोक्ष वाली स्टेज है, संन्यास और मोक्ष। तो उसके लिए आपको तैयार करता है कौन सा आश्रम, वानप्रस्थ, ठीक है। यहाँ पे अपने गाँव में आपने देखा होगा, हर जगह देखा होगा कि ऐसे कुछ बाबा लोग हैं जो धीमे धीमे आप घर वर का जिम्मेदारी छोड़ के और फिर पूजा पाठ में लग जाते हैं, उनका फिर पूरा ड्यूटी सुबह से ही रहता है, ऐसा कुछ रहता है, ठीक है। लेकिन वो रहते घर ही में अभी। तो ये है वानप्रस्थ की सिचुएशन कि आप धीमे धीमे अपने आप को जो भी आपकी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उनसे अलग कर रहे हो। आप पिलग्रिमेज पे जाते हो, मतलब यहाँ पे आप धार्मिक यात्राओं पे, तीर्थ यात्राओं पे जाते हो, आप स्पिरिचुअलिज्म पे फोकस करोगे, मोक्ष के प्रति धीमे धीमे आप सोचना शुरू करते हो, आप ऑस्टेरिटी, सिंपल जीवन, इन सब पे फोकस करना शुरू करते हो, ठीक है। अब आप धीमे धीमे जो चूँकि घरों से बाहर, घर के बाहर सामाजिक जो भी आ, कमियां हैं, सोशल प्रॉब्लम्स हैं, तो ऐसे जो रिटायर्ड लोग हैं उनके अंदर बहुत विशाल क्या होता है, नॉलेज भी होता है, एक्सपीरियंस भी होता है। तो वानप्रस्थ का एक मेजर ऑब्जेक्टिव ये भी है कि ये लोग अपने घर से दूर होकर के, मतलब स्व से, स्व मतलब सिर्फ अभी तक अपने बारे में सोच रहे थे, गृहस्थ आश्रम में अपना अपने परिवार के बारे में सोच रहे थे, तो स्व से अब इनको कहाँ पे जाना है, दूसरों के प्रति सोचना है, ठीक है, अन्य कह सकते हो आप, स्व से अन्य की तरफ इनको जाना है। <clears throat> मतलब क्या है, कि इनके पास जो विशाल नॉलेज और एक्सपीरियंस है उसके थ्रू ये सोशल प्रॉब्लम जो है सोसाइटी की उनके बारे में बातचीत करेंगे, लोगों को अगर एम्पावर करना है उसके बारे में काम करेंगे, सोशल प्रॉब्लम्स के बारे में लोगों को सुझाव देंगे, सोल्यूशन देंगे। तो ये कुछ इस तरीके के काम है कि कैसे वानप्रस्थ के समय जो गृहस्थ और ब्रह्मचर्य के टाइम पे आपने जो नॉलेज और स्किल्स को डेवलप किया वो सोसाइटी को आप दे के जाना है आपको, ठीक है। तो ये एक सोसाइटी का बहुत बढ़िया इंस्ट्रूमेंट इन लोगों ने डेवलप किया था कि कैसे इनके पूरे नॉलेज और एक्सपीरियंस को हम यूज़ करेंगे। उसके लिए एक पूरा आश्रम है, वानप्रस्थ आश्रम। पचास से पचहत्तर साल के टाइम पे लगभग आदमी यही सब करते हैं, ठीक है। तो ये इसका ऑब्जेक्टिव था और इसका एक मेजर ऑब्जेक्टिव ये भी था क्योंकि एक ग्रेजुअल शिफ्ट हो रहा है तो आपको कहीं ना कहीं संन्यास के लिए तैयार कर रहा है, आप घर से दूर रहना आप सीख रहे हो। संन्यास क्योंकि बहुत कठिन, संन्यास में क्या है कि आपको अपना घर छोड़ देना है, समाज के लिए आप लगभग मर चुके हो, आपको जो भी जानने वाले हैं उनके लिए आप मर चुके हो। क्यों? क्योंकि आप एक संन्यासी बन चुके हो, आपका इस फैमिली से कुछ लेना देना है ही नहीं, ठीक है। तो अब आपको काम क्या करना है, अब आपको सत्य की खोज करनी है। सत्य का मतलब क्या है कि मोक्ष क्या है, भगवान है नहीं है, ये सब वाली चीज़ें जो है, ठीक है, प्राप्त करने का तरीका क्या है, जो कैवल्य कह सकते हो आप, जो अलग-अलग धर्मों में अलग-अलग नाम से इनको पुकारा गया है, तो कैवल्य हो गया, मोक्ष हो गया, तो इन सब चीज़ों के बारे में कि गॉड क्या है, ट्रुथ क्या है, अपने माइंड और अपने सेंसेस पे पूरा फुल कंट्रोल लेना और सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ जाना, तो ये सब जो चीज़ें रही ये संन्यास के अंदर रही, ठीक है। ये आप भ्रमण करते हो, मांग के खाना खाते हैं, संन्यासी जीवन बिताते हैं और इस तरीके से संन्यास रहा। तो हमने पढ़ा कि चार आश्रम है, चार आश्रम, क्या नाम है इनका? <clears throat> ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। और इसी से आपको जोड़ के हमेशा लिखना है, चार आश्रम से जोड़ के लिखना है आपके क्या है, पुरुषार्थ है। चार पुरुष जो भी हर ह्यूमन है उनके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनके एक्शंस के ऑब्जेक्टिव्स हैं, इनको धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष में बांटा गया है। फिर हमने ऋण के बारे में पढ़ा, कल अलग-अलग तरीके के ऋण होते हैं, सोलह संस्कार होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में अलग-अलग हम पढ़ लेंगे। पूरा होगा क्या कि जब इन सब के बारे में आप पढ़ लेंगे तो कोई अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि एथिक्स मतलब इंडियन फिलोसफी का क्या रोल है एथिक्स में, अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ गया तो आप एक ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया डील कर सकते हो। सोसाइटी का जो क्वेश्चन है, क्या यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाला क्वेश्चन है, ठीक है, या इंडियन सोसाइटी में टॉलरेंस क्यों है, ठीक है, मतलब हम सहिष्णुता क्यों है हमारे अंदर, तो ये सारे टॉपिक अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी होती है, अपनी इंडियन फिलोसफी के बारे में जानकारी है, तो आप बहुत अच्छे से टैकल कर सकते हैं, ठीक है। फिर आज के लिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।